सुरभारत्याः समुपासकेभ्यः नमो नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, शिवराज विजयस्थ योगिराज संवाद के इस तृतीय भाग में आप सबका स्वागत है, अभिनंदन है। आइए हम पूर्व पठित पाठ के अग्रिम अंश को पढ़ने का प्रयास करते हैं। मूल पाठः वर्तते तत्र, ततः सर्वेषु स्तब्धेषु चकितेषु च ब्रह्मचारी गुरुणा प्रणम्य कथितं। भगवन् बद्धसिद्धासनैः निरुद्धनिश्वासैः प्रबोधितकुण्डलिनीकैः विजितदशेन्द्रियैः अनाहतनादतन्तुम् अवलंब्य आज्ञाचक्रं संस्पृश्य चन्द्रमण्डलं भित्त्वा तेजः पुञ्जम् अविगणय्य सहस्रदलकमलस्यान्तः प्रविश्य परमात्मानं साक्षात्कृत्य तत्रैव रममाणैः मृत्युञ्जयैः आनन्दमात्रस्वरूपैः ध्यानावस्थितैः भवादृशैः न ज्यायते कालवेगः। आइए इस मूल के अर्थ को समझते हैं। ततः इसके पश्चात जब योगिराज इस प्रकार से कहते हैं कि यह कैसे संभव है कि 1700 वर्ष व्यतीत हो चुके हैं, इस पर ब्रह्मचारी गुरु आगे कहते हैं, इस प्रकार सर्वेषु स्तब्धेषु चकितेषु च, योगिराज की बातों को सुनकर सभी स्तब्ध हो जाते हैं, चकित हो जाते हैं और ब्रह्मचारी गुरुणा प्रणम्य कथितम, और ब्रह्मचारियों के जो गुरु थे वे प्रणाम करके योगिराज के प्रति निवेदन करते हैं, कहते हैं कि भगवान, हे सभी षड्गुण संपन्न योगिराज, आप बद्ध सिद्धासने ही, सिद्धासनों को साधन करके, बांध करके, निरुद्ध निश्वास ही, अपने निश्वासों को निरुद्ध यानी रोक करके, यहाँ यह ध्यातव्य है, योग के विशिष्ट बिंदुओं की यहाँ चर्चा हो रही है, जैसे सिद्धासन, स्थिरम सुखम आसनम कहा जाता है, और सिद्धासन जो है योग की प्रक्रिया का मुख्य अंग है। योग के आठ अंग माने गए हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। आसन भी उसी में से एक अंग है। तो कहा बद्ध सिद्धासनी, आसनों को सिद्ध करके, सिद्धासनों में आप स्थिर होकर, बद्ध होकर, निरुद्ध निश्वास ही, यहाँ प्राणायाम की चर्चा हो रही है, अपने निश्वासों को रोक करके, निरुद्ध यानी रोक करके, प्रबोधित कुंडलिनी कई ही, कुंडलिनी शक्ति है। इसे इस प्रकार समझते हैं कि जो हमारा मूल चक्र है, जो कि गुदा प्रदेश के समीपस्थ माना गया है, वहीं पर यह कुंडलिनी शक्ति होती है, उससे जस्ट थोड़ा सा ऊपर, जिसको सर्पिणी शक्ति भी कहा जाता है, उसे प्रबोधित कर, उसे उद्बुद्ध करके, उसे जागृत करके इस कुंडलिनी शक्ति को ही जो योगीजन होते हैं वे ब्रह्मरंध्र तक पहुंचाते हैं और उससे आत्म साक्षात्कार परब्रह्म तक पहुंचते हैं। उस प्रक्रिया को इस मूल खंड में हम पढ़ेंगे। तो कहा प्रबोधित कुंडलिनी कई ही, उस कुंडलिनी शक्ति को जो कि शक्ति के रूप में, जैसे हम शैव दर्शन में भी पढ़ते हैं तो शिव की शक्ति के रूप में इसका वर्णन आता है, उस शक्ति को प्रबोधित करके विजित दशेंद्रिय ही, अपनी दशों इंद्रियों को जीत करके, पांच कर्मेंद्रिया और पांच ज्ञानेंद्रिया, जिनकी प्रवृत्ति होती है, इंद्रियों की प्रवृत्ति है वो बाह्यमुख होती है, हमेशा बाहर की ओर प्रवृत्त होती है, उन सभी इंद्रियों को जीत करके अनाहत नाद तंतुम अवलंब्य, अनाहत नाद हमारा जो हृदय प्रदेश है इसमें द्वादश कमल में जब योगी अपने आप को स्थिर कर लेते हैं तब यह अनाहत नाद उन्हें श्रुति गोचर होता है, सुनने को वो पड़ता है। उस नाद का अवलंब यानी आधार करके आज्ञा चक्रम संस्पृश्य, आज्ञा चक्र जो है हमारे दोनों ही भ्रिकुटियों के मध्य, यानी दोनों जो हमारे भौवे हैं उनके मध्य में होता है, जहाँ पर कि तिलक लगाने का प्रावधान होता है, जहाँ यहाँ बीच में मध्य में तिलक लगाया जाता है, यह आज्ञा चक्र है, यहीं पर सुषुम्ना नाड़ी भी परिसमाप्त होती है। न्याय दर्शन में सुषुम्ना नाड़ी का अत्यंत महत्व है, आत्मा का निवास स्थान माना गया है इसे। तो इस आज्ञा चक्र को संस्पृश्य स्पर्श करके चंद्रमंडलम भित्वा, इससे ऊपर वाले प्रदेश में जो प्रकाशमान स्वरूप होता है उसे पार करके तेजः पुंजम अविगणय्य, यह जो तेज पुंज है इस चंद्रमंडल को भेदने के पश्चात उस तेजः पुंज को अविगणय्य, उसको एक तरीके से पार करके, एक परिष्कृत करके सहस्र दल कमलस्य अंतः, उस तेज पुंज को पार करके सहस्र दल कमल का यानी ब्रह्मरंध्र, जहाँ पर की शिखा रखी जाती है, चोटी होती है, उसे ब्रह्म, वहाँ ब्रह्मरंध्र, उसे ब्रह्मरंध्र कहा जाता है। और कहा जाता है कि योगीजन अपने प्राणों का उत्सर्जन या, यानी अपनी जब प्राणों को छोड़ते हैं तो उसी ब्रह्मरंध्र से छोड़ते हैं। तो कहा उस सहस्र दल कमलस्य अंतः प्रविश्य, उस सहस्र दल कमल यानी ब्रह्मरंध्र के अंतर पहुंच करके परमात्मानं साक्षात्कृत्य, परमात्मा का साक्षात्कार करके तत्रैव रममाण ही, उसी आनंद स्वरूप परमात्मा में रमण करते हुए मृत्युंजय ही, मृत्यु को भी जिन्होंने जीत लिया है, ऐसे आनंद मात्र स्वरूप ही, जिनका स्वरूप ही सतचित और आनंद स्वरूप हो चुका है, वे ध्यानावस्थित ही, ध्यान में निमग्न हुए भवादृश ही आप जैसे जनों के द्वारा न ज्ञायते कालवेगः।
काल के वेग को आप जैसे महात्माओं द्वारा नहीं जाना जाता। यानी आप अपने आप में इतने उस समाधि में तल्लीन होते हैं कि बाह्य जगत की कोई भी वस्तु, कोई भी तत्व आपको स्पर्श नहीं कर सकता। वह स्वयं काल भी आपको स्पर्श नहीं कर सकता। क्या मृत्यु, क्या काल, कोई भी आपको उस अवस्था विशेष में स्पर्श नहीं कर सकता, क्योंकि वह स्वरूप होता है ब्रह्म का। उस ब्रह्म के स्वरूप में जो कि आनंद स्वरूप है, उसमें आप इस दरो दृश्यमान जो हमें पूर्व दृश्यमान संसार है, इससे परे हो जाते हैं हम। इसी बात को, इस योग के अवयवों को यहाँ पर कवि ने बड़े ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया है। योगीराज के स्वरूप के माध्यम से योग के तत्वों का यहाँ वर्णन किया है। आइए कुछ विशेष शब्दों को समझते हैं। बद्ध सिद्धासन ही सिद्धम आसनम सिद्धासनम कर्मधारय। बद्धम सिद्धासनम यैः ते बद्ध सिद्धासनाः, यैः ते बद्ध सिद्धासनाः तैः बद्ध सिद्धासनैः। एवं अत्र पुनः बहुव्रीहि समासः वर्तते। प्रबोधितकुण्डलिनीकैः, प्रबोधिता कुण्डलिनीः यै ते प्रबोधितकुण्डलिनीकाः तैः प्रबोधितकुण्डलिनीकैः। यहाँ पे भी पुनः बहुव्रीहि समास हुआ है। अनाहतनादतन्तुम, अनाहतश्च असौ नादः, अनाहतनादः, यहाँ पे कर्मधारय समास हुआ है विशेषण विशेष्य के रूप में। तस्य तन्तुः अनाहतनादस्य तन्तुः अनाहतनाद तन्तुः तम अनाहतनाद तन्तुम, इस प्रकार अनंतर में पश्चात षष्ठी तत्पुरुष यह समास हुआ है। अथ समम सर्वं विश्वम अशेषम कृत्स्नम समस्त निखिलानि निःशेषम समग्रम सकलम पूर्णम अखंडम स्याद अनुके इत्यमर। ये सभी शब्द जो है संपूर्ण के अर्थ में होते हैं। सर्व है, विश्वम है, अशेष है, कृत्स्न है, समस्त है, निखिल है, निःशेष है, समग्र, सकल, पूर्ण, अखंड, ये सभी शब्द एक ही अर्थ को, समान अर्थ को द्योतित करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, मूल पाठ को पढ़ते हैं। तस्मिन् समये भवता ये पुरुषाः अवलोकिताः तेषां पञ्चाशत्तमोऽपि पुरुषो नावलोक्यते। अद्य न तानि स्रोतांसि नदीनां, न सा संस्था नगराणां, न सा आकृतिर्गिरीणां, न सा सांद्रता विपिनानां। किमधिकं कथयामो, भारतवर्षम् अधुना अन्यादृशमेव संपन्नमस्ति। भारत के 1700 वर्षों की यात्रा को कवि यहाँ पे उल्लेखित करते हुए बताते हैं कि उस समय, तस्मिन् समये भवता ये पुरुषाः अवलोकिताः, जिन पुरुषों को, जिन सज्जन पुरुषों को, जिन साधु महात्माओं को अथवा जिन सांसारिक पुरुषों को आपने उस समय देखा था, तेषाम उनके पंचाशत्तमोपि, उनकी पचासवीं पीढ़ी भी पुरुषः न अवलोक्यते, उनकी पचासवीं पीढ़ी का पुरुष भी आज नहीं दिखाई देगा, यानी पचासों पीढ़ियाँ व्यतीत हो चुकी है। अद्य न तानि स्रोतांसि नदीनाम, नदियों के जो स्रोत है, नदियों का जो प्रवाह है, नदियों में जो अथाह जल राशि थी, उस प्रकार की जल राशि, उस प्रकार की निर्बाध प्रवाह आज हमें दिखाई नहीं देता। नसा संस्था नगराणाम, वह जो संस्था यानी यह स्थिति से अर्थ है, वह स्थिति आज नगरों की नहीं है जो कि विक्रमादित्य के समय में थी। नसा आकृतिर्गिरीणाम, पर्वतों की गिरी की भी वह आकृति अद्याप आज का हमें नहीं दिखाई देती। उस समय जो पर्वतों की आकृतियाँ थी वह भी आज बदल चुकी है। नसा सांद्रता विपिनानाम, वह सांद्रता, वह घनापन, वह गहनता आज विपिनों की, आज जंगलों की नहीं दिखाई देती और आजकल के वर्तमान संदर्भ में तो बिल्कुल भी नहीं दिखाई देती है। सर्वत्र वनों का कर्तन हो रहा है, वनों को काटा जा रहा है, तो विपिनों की वह सांद्रता तो बिल्कुल भी नहीं रही। किम अधिकम कथयामः, और अधिक क्या कहे। भारतवर्षम अधुना अन्यादृशमेव संपन्नम अस्ति, आजकल भारतवर्ष की स्थिति बिल्कुल ही अन्य हो गई, बिल्कुल ही बदल चुकी है। निश्चित ही काल में, कालक्रम में बहुत ज़्यादा बदलाव आ चुका है। वर्तमान में जो भारत की स्थिति है वह और भी अधिक बदल चुकी है। आइए इस मूल पाठ के कुछ विशेष शब्दों को जानते हैं। संस्था, सम उपसर्ग पूर्वक स्था धातु से अंग प्रत्यय करने पर संस्थ शब्द बनता है। पुनः स्त्रीत्व विवक्षा में टाप प्रत्यय करने पर संस्था शब्द का निर्माण होता है। संपन्नम, सम उपसर्ग पूर्वक पदगतौ धातु से त प्रत्यय निष्ठार्थक, यहाँ पे रदाभ्याम निष्ठातो नः पूर्वस्य चदः, इससे त को नकार हुआ है। सांद्रता, सांद्र शब्द से भाव के अर्थ में तल प्रत्यय और पुनः स्त्रीत्व विवक्षा में टाप प्रत्यय करने पर सांद्र शब्द, सांद्रता शब्द निष्पन्न होता है। नदी, सरित, तरंगिणी, शैवलिनी, तटिनी, ह्रादिनी, धूनी, स्रोतस्विनी, दीप, द्वीपवती, स्रवंती, निम्नगा, अपगा इत्यादयः शब्दा नदी इत्यस्य कृते अत्र प्रयुङ्क्ते। ये जो सारे शब्द है ये नदी के पर्यायवाची है। इन समान अर्थों का यहाँ यह बोध कराते हैं। इसी प्रकार एतर्हि, संप्रति, इदानीम, अधुना, सांप्रतम, ये सभी शब्द समान अर्थ का बोध कराते हैं। ये सभी शब्द एक ही अर्थ में प्रयोग होते हैं। आइए आगे अग्रे सरामः वयम। मूलपाठः।
इदम आकर्ण्य किंचित स्मृत्वेव परितो अवलोक्य च योगी जगाद। सत्यम न लक्षितो मया समय वेगः। सही बात कही आपने कि समय के वेग को यौधिष्ठिरे समये कलित समाधिरहम वैक्रम समये उदस्थाम। पुनश्च वैक्रम समये समाधिम आकलय्य अस्मिन् दुराचारमये समये अहम उत्थितोऽस्मि। अहं पुनर्गत्वा समाधिरेव कलयिष्यामि, किंतु तावद् संक्षिप्य कथ्यतां का दशा भारतवर्षस्य। मूल पाठ के मूलार्थ को समझते हैं। इदम आकर्ण्य, इस प्रकार योगीराज जब ब्रह्मचारी के गुरुओं की बात सुनते हैं, उसके पश्चात किंचित स्मृत्वा एव कुछ थोड़ी सी हल्की सी मंद मुस्कान के साथ परितः अवलक, अवलोक्य चारों ओर देख करके योगी जगाद, योगीराज कहते हैं, सत्यम न लक्षितो मया समय वेगा। सही कहा आपने, मैंने समय के वेग को नहीं लक्ष्य किया, यानी नहीं उस पर ध्यान दिया। यौधिष्ठिरे समय, युधिष्ठिर के समय में कलित समाधिरहम, मैंने समाधि धारण की थी। वैक्रम समय उदस्थाम, और उसके पश्चात मैं विक्रम, विक्रमादित्य के समय में उठा था। सर्वप्रथम मैंने युधिष्ठिर के समय में समाधि धारण की और विक्रम के समय में मैं उठा हूँ। तत्पश्चात पुनश्च वैक्रम समये समाधिम आकलय्य, वीर विक्रमादित्य के समय में समाधि को धारण करके अस्मिन दुराचारमय, इस दुराचारमय समय में अहम उत्थितोस्मि, मैं उठा हूँ। अहम पुनर्गत्वा, मैं पुनः जाकर के समाधिरेव कलयिष्यामि, पुनः जाके समाधि ही धारण करूँगा। किंतु तावत् संक्षिप्य कथ्यताम का दशा भारतवर्षस्य, लेकिन उससे पूर्व संक्षेप में बताइए मुझे कि भारतवर्ष की संप्रति अधुना क्या अवस्था है। यहाँ पर इस मूल पाठ के माध्यम से कवि ने योग के महात्म्य को रेखांकित करते, करने का भी प्रयास किया है और योगीराज के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया है कि योग यदि हमारे जीवन का अभिन्न अंग बनता है तो हम न केवल सांसारिक उपक्रमों से अपितु समय के वेग से भी परे जा सकते हैं और अपने जीवन को बहुत ही व्यवस्थित बना सकते हैं। आइए इस मूल पाठ के कुछ विशेष शब्दों को समझते हैं। यौधिष्ठिरे, युधिष्ठिरस्य अयम यौधिष्ठिरः, तस्मिन् यौधिष्ठिरे, यहाँ पर युधिष्ठिर शब्द से अण प्रत्यय हुआ है।
वैक्रम समये विक्रमस्य अयं वैक्रमः, तस्मिन् समये वैक्रम समये विक्रम शब्द से यहाँ पर अण शब्द, अण प्रत्यय हुआ है और वैक्रम शब्द की निष्पत्ति हुई है। दुराचारमये दुष्टः आचारः दुराचारः, सः प्रचुरम यस्मिन् तादृशे दुराचारमये समये, यहाँ पर बहुव्रीहि समास में दृष्टिगोचर होता है। दुराचार शब्द से यहाँ पर मय प्रत्यय होकर के दुराचारमय यह शब्द सिद्ध होता है। उदस्थाम, उत उपसर्ग पूर्वक स्था धातु से लुंग लकार में उत्तम पुरुषैक वचन में यह उदस्थाम रूप सिद्ध होता है। आइए आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार यह संपूर्ण मूल पाठ समाप्ति को प्राप्त होता है और इस संपूर्ण मूल पाठ में, इस तृतीय भाग में हमने योगिराज संवाद के माध्यम से यह जाना कि किस प्रकार उस समय चारों ओर यवन शासन में दुर्व्यवस्था फैली हुई थी। एक बालिका भी अपने प्राणों का रक्षण नहीं कर पा रहे थे। छोटे-छोटे बालिका भी उस समय बड़ी भयभीत रहा करती थी और गुरु, उन ब्रह्मचारियों के गुरु ने जिस प्रकार से संपूर्ण उस समय के व्यवस्था को रेखांकित किया है कि जिस प्रकार से समाज में चारों तरफ वेदादि सत्शास्त्रों का प्रणाश किया जा रहा था, जो सज्जन थे उन्हें दुख दिए जा रहे थे, उनके घरों को तोड़ा जा रहा था, उनकी दुर्व्यवस्थाएं की गई थी। और इन सभी को सुन कर के योगीराज जब यह सुनते हैं तो वह अनुभव करते हैं कि कैसे यह संभव है, मैं तो यह योगी वीर विक्रमादित्य का समय है और उस समय में यह कैसे संभव है। तो उस समय ब्रह्मचारी के गुरु उन्हें यह दर्शाते हैं, उन्हें यह बताते हैं कि यह वीर विक्रमादित्य का समय नहीं है, यह यवन शासन है। इस प्रकार इस संपूर्ण योगिराज संवाद में हमने इन विषयों को जाना, उस बालिका की अवस्था को जाना, हमने योग के महात्म्य को जाना, उस समय की दुरावस्था को जाना। आइए इस पाठ को हम यही विराम करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।